iGuruji का फ्री स्कॉलरशिप प्रोग्राम। फ्री और स्कॉलरशिप बड़ा देख के आप लोगों ने वीडियो फटाफट से खोला होगा, लेकिन एक बैकग्राउंड में आपको बताना चाहूँगा। कुछ दिनों पहले मैंने हमारे टेलीग्राम चैनल पर, जो कि आपके टेलीग्राम चैनल आप लोग जानते ही हैं, यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखा हुआ है और यहाँ पर स्ट्रिप चल रही है। हमने कहा कि कोई इंस्टीट्यूट जो है वो डिस्काउंट क्यों देता है। 19% लोगों का मानना था कि भाई कोई नया नया आता है तो वो डिस्काउंट देने की कोशिश करता है और वो अपने आप को एस्टेब्लिश करना चाहता है। तो मैं बता दूं कि हम लोग नए नहीं हैं, पिछले 21 सालों से हम लोग एस्टेब्लिश्ड हैं आप लोगों की सेवा में। दूसरा जो लोगों ने कहा कि कोई ना कोई क्राइटेरिया होता होगा, जो 30% लोगों का मानना था कि ये नंबर इंक्रीज करने का एक क्राइटेरिया होता है कि नंबर ऑफ एडमिशंस बढ़ जाए, एनरोलमेंट्स बढ़ जाए। मैं कुछ हद तक इससे इत्तेफाक भी रखता हूँ, मानता भी हूँ। 14% लोगों का कहना होता है, और जो कि गजब का था, मेरा एक्चुअली यही मानना है कि अगर वो लेस पेड फैकल्टीज लेके आ रहे हैं तो वो हैवी डिस्काउंट देंगे। वो हो सकता है 95% डिस्काउंट दे दें आपको, वो आपसे कहें 90% प्लस 10%, वो हो सकता है कि परमानेंट डिस्काउंट 30%, क्योंकि वो उस डिस्काउंट शब्द के पीछे अपनी उन कमजोरियों को छिपाने की कोशिश कर रहे हैं जो असल में आप, जिन पर आपका ध्यान ही नहीं जा रहा। आप देखने नहीं जा रहे, आप सिर्फ और सिर्फ डिस्काउंट की तरफ आपका ध्यान जाएगा। ये एक मार्केटिंग की स्ट्रेटजी होती है। थोड़ा सा आपको अंदर भी जाकर देखना चाहिए कि मामला है क्या, कि जो जो चेहरा आपको दिखाया जा रहा है क्या वही चेहरा आपको पढ़ा रहा है, या चेहरा तो आपको इनका दिखाया जा रहा है, पढ़ाने वाले कोई और हैं, टेस्ट लेने वाले कोई और है, और कुछ पता ही नहीं चल रहा है, और राम भरोसे कुछ लोगों का सिलेक्शन हो रहा है, उसके बेसिस पे आप वहाँ एडमिशन ले रहे हैं। हो सकता है आ, कुछ लोगों का ये भी मानना हो जाता है कि शायद समाज की सेवा कर रहे हैं। सैंतीस परसेंट लोगों का बच्चों का मानना है, क्योंकि आप लोग बड़े कोमल होते हो, आप लोगों ने दुनिया में इतना कुछ देखा नहीं होता, तो आपको लगता है वाओ ये हमारी सेवा कर रहे हैं। मैंने फिर दूसरा लोगों से सवाल किया कि भाई अगर हम या कोई इंस्टीट्यूट स्कॉलरशिप देना चाहता है तो वो स्कॉलरशिप किस आधार पर दे। लगभग चौदह परसेंट लोगों का मानना था कि भाई जो भी आ रहा है उस सबको आप स्कॉलरशिप दे दो, वो तो वैसे ही फीस कम कर दी जाएगी, पर वो फीस कम करना आपको सूट नहीं करता। आपको लगता है कि नहीं हंड्रेड रुपीज़ बोल के आप डिस्काउंट दे दीजिए, ट्वेंटी परसेंट फीस असल में होती है सेवेंटी रुपीज़, तो टेन परसेंट तो फिर भी मार्जिन ले लिया। वो एक फाइनेंशियल कैलकुलेशन होता है। फिफ्टी एट परसेंट जेन्युइन बच्चों का मानना था कि कोई डिजर्विंग बच्चा होता है तो उसको ही स्कॉलरशिप दी जानी चाहिए, उसका आप टेस्ट लीजिए, आप एनालाइज कीजिए कि ये बच्चा कुछ कर सकता है क्या, इससे उसको मोटिवेशन मिलेगा कि यस मुझे कुछ मिला, मैंने कुछ बेसिस पर ये सब कुछ लिया है। तो मुझे लगा ये थोड़ा सा 58% लोगों की तरफ मुझे जाना चाहिए। 21% लोगों का मानना था, जो कि ऑब्वियसली जेन्युइन भी है, कि इकोनॉमिकली डिप्राइव्ड जो है, जिनकी आर्थिक हालात बहुत अच्छे नहीं है, उन्हें डिस्काउंट दिया जाना चाहिए, स्कॉलरशिप दी जानी चाहिए। बट उसमें कई बार ये पता नहीं चलता है कि आईफोन लेके अगर कोई फ़ोन कर दे मुझे कि मैं ई डब्ल्यू एस हूँ और वो आईफोन यूज़ कर रहा है और यहाँ पर जब इंस्टीट्यूट में आ रहा है तो कार से आ रहा है, ई डब्ल्यू एस है, तो पता नहीं चलता है, बट ज़माना बड़ा शानदार है, बहुत लोग स्मार्ट हैं। हो सकता है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में आप सिलेक्शन करके हवाई जहाज से एडमिशन लेने जा रहे हो, कुछ भी हो सकता है, बट उस पर मैं कोई कमेंट नहीं दूंगा, ठीक है, वो अपना अपना थॉट है। सात परसेंट लोगों का मानना है कि स्कॉलरशिप वगैरह सब बेकार की बातें, क्यों बेकार बातें कर रहे हो, कोई बात नहीं, हम आपको इग्नोर कर रहे हैं। हम जरा 58% लोगों की तरफ जाते हैं। ये जो 58% है या जो हम लोगों जिनकी तरफ जा रहे हैं, वो पहला सवाल ये करेंगे कि यार आप ऐसा करना क्यों चाहते हो। सिंपल सी बात है, जुड़ना, लोगों के साथ जुड़ाओ। जो करना था हमने अब तक जितनी भी भागदौड़ करनी थी, उसके बाद मुझे ये नतीजा निकला कि मैं कितने लोगों के साथ जुड़ सकता हूँ, कितने लोगों को मैं अपने आप के साथ जोड़ सकता हूँ। तो सामाजिक सरोकार एक जबरदस्ती चीज जो मुझे समझ में आती है कि ये एक पर्पस हो सकता है ये सब कुछ देने का। दूसरा, मुझे एक लालच है, क्योंकि मैं असल में आपको भी ढूंढ रहा हूँ, आप डिस्काउंट नहीं ढूंढ रहे हैं, मैं आपको ढूंढ रहा हूँ, मैं उस बच्चे को ढूंढ रहा हूँ आपके अंदर जो मुझे ये ला के देगा, जिसको मैं बोलता हूँ सक्सेस। गजब गजब की सक्सेस आप लोगों ने हमारे वेबसाइट पे देखी होगी और बहुत सारा हमारे यूट्यूब चैनल्स के ऊपर देखा ही होगा, लेकिन मैं उस सक्सेस को लगातार मेंटेन करना चाहता हूँ, क्योंकि वो जो सक्सेस का फीलिंग होती है ना, वो बड़ी जबरदस्त होती है। वो मुझे वो सब कुछ करने के लिए मोटिवेट करती है जो कि मुझे आप तक पहुंचाएगी, और ऑब्वियसली मुझे आपकी जरूरत है। तो एक जरूरत भी बड़ी गजब की है। फिर आपके दिमाग में अगला प्रश्न आएगा कि यार ये स्कॉलरशिप मिलेगी कैसे, क्योंकि सक्सेसफुल तो आप हो और होने ही वाले हो, हम तो सिर्फ उसमें धक्का देने वाले हैं। स्कॉलरशिप मिलेगी कैसे? स्कॉलरशिप के पीछे अगर मैं थोड़ा सा आपको ये बता दूं कि भाई मामला है, आपको सिर्फ अप्लाई करना है, आपको देख लेना है कि भाई सर I need it, आपको सिर्फ ये कहना है सर I need it, इतनी सी बात है। और इतनी सी बात के पीछे मैं आपसे थोड़ा सा पहला बैकग्राउंड बता दूं कि हम लोग iGuruji एप्लीकेशन है। आ, हमारा जो ओवरऑल कंसेप्ट है पूरा का पूरा, वो अलग-अलग तरह के कोर्सेज है जिनके माध्यम से आप अपना करियर बना सकते हैं। जैसे कि C S I J R F, जो कि आप नेट के नाम से जानते हैं, लेकिन इसके अलावा तीन नेट और हो सकते हैं जिनकी प्रिपरेशन हम आपको कराते हैं, D B T J R F, I C M R J R F और ए आर एस नेट। सभी के बारे में आपको बहुत डिटेल में पता होना चाहिए, क्योंकि आप लोग कई बार सिर्फ एक ही एक ही तरफ से काम करते हैं, जबकि मजे की बात है चार चार एग्जाम होते हैं, और हो सकता है इसके अंदर एक और एग्जाम जुड़ जाए, वो है कंबाइंड पीएचडी एंट्रेंस, जो कि संभवतः 2024 से आने वाला है, सभी यूनिवर्सिटीज का एक कंबाइंड पीएचडी एंट्रेंस। तो वो भी एक चीज जुड़ सकती है जो कि इस पर्टिकुलर कोर्स को करने से आप लोग अचीव कर सकते हो। दूसरे तरह का एग्जाम होता है आपका jgeebils टी आर, जिसको आप टी I F R entrance बोलते हो, या आपका IIT-JAM BT, या आपका gatb या cuet_pg। jgeebils में जो मेजर आपके एग्जाम्स, जो मेजर एग्जाम्स और जो मेजर एडमिशंस हैं, वो आपके होते हैं टी I F R, जो कि आपका एन सी बी एस यानी कि बेंगलोर, डी बी एस बॉम्बे या टी I F R Hyderabad. उसके अलावा आईसर्स, आईसर पुणे, मोहाली, आपका तिरुवनंतपुरम या उधर अपना कोलकाता, इतनी जगहों पर, या आपका हो सकता है एन बी आर सी, इस तरह के सारे के सारे एग्जाम्स जो एडमिशन्स हैं वो सारे के सारे आपके हो रहे हैं टीआईएफआर के एंट्रेंस के बेसिस पे, यानी कि JGEEBILS के एंट्रेंस के बेसिस पे। आपका एडमिशन हो सकता है कि भाई आप आई IIT-JAM BT के माध्यम से आप आईआईएससी में एडमिशन लो, जहां पर दो तरह के प्रोग्राम्स होते हैं, इंटीग्रेटेड पीएचडी और आपका एमएससी इन लाइफ साइंस। हो सकता है आप IIT-JAM BT के बेसिस पर आईआईटी बॉम्बे में एडमिशन लो। हो सकता है आप जेएनयू जो gatb है उसके माध्यम से आप जेएनयू स्कूल ऑफ biotechnology में एडमिशन लो। हो सकता है आप cuet_pg के through JNU school of life sciences या special centre for molecular medicine में एडमिशन लो, यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद में एडमिशन लो। इतने सारे तरह के आपके करियर ऑप्शंस खुले हुए हैं। यहाँ पर रुकने के बाद हो सकता है अगर आपने बीएड कर रखी है तो आप आरपीएससी या रिलेटेड जो भी पीएससी होती हैं उनसे रिलेटेड School lecturer biology या असिस्टेंट प्रोफेसर के एग्जाम दो। यहाँ पर मैं थोड़ा सा पिन पॉइंट करना चाहूंगा, हम न सिर्फ आरपीएससी बल्कि मध्य प्रदेश पीएससी, छत्तीसगढ़ पीएससी, हरियाणा पीएससी, इन सब के एग्जाम्स के लिए भी प्रिपेयर करवाते हैं, क्योंकि जो कंटेंट और जो पैटर्न हमने क्रिएट कर रखा है वो इतना शानदार है कि अगर आप थोड़े से भी सिंसियर और हमारे तरीके से काम करने को तैयार हैं तो कुछ भी किया जा सकता है। अगला चीज आपके दिमाग में आएगी, ऐसा क्या है आपके पास जो ये सब कुछ किया जा सकता है। इस सब के पीछे जो पूरी की पूरी जो हमारी वर्किंग स्टाइल होगी वो बहुत सारे तरीके से हो सकती है। आप जिनसे हम हमसे जुड़ सकते हैं। डिटेल Study material, यानी कि आपका जो भी एग्जाम है रिलेटेड एग्जाम, उससे रिलेटेड हम Study material क्रिएट करते हैं विद क्वेश्चन बैंक, जो जिससे कि आप सेल्फ स्टडी अगर आपका दिमाग में है तो वो आप सटीकता से कर सकें, आपको कंटेंट एक जगह पर मिल जाए। आप जगह जगह कई कई किताबें देखना या इधर उधर यूट्यूब देखना या कहीं से यहाँ से फोटो सेट करा लिया, यहाँ से फोटो सेट करा लिया, इन सब चक्करों में ना पड़े, आपका समय बच सके और सटीकता से आप चीजें कर सकें। हिंदी और इंग्लिश, इंग्लिश जिसको मैं इंग्लिश हिंदी नहीं बोलूंगा, इंग्लिश और इंग्लिश दोनों के अंदर हमारा ये मटेरियल ज्यादातर एग्जाम्स के लिए अवेलेबल है। दूसरा होता है हमारा लाइव ऑफलाइन या लाइव ऑनलाइन क्लास, जो कि एक स्पेसिफिक टाइम पर लाइव क्लासेस होती हैं, लाइफ साइंस की भी और रिलेटेड सब्जेक्ट्स की भी। Edited live video, edited videos का जो कंसेप्ट है वो सिंपल सा है कि ये जो लाइव क्लासेस हुई हैं कई बार लोग देख ही नहीं सकते, उनके पास समय नहीं है, और वैसे की वैसे रिकॉर्डिंग अगर हमने दे दी तो वो और ज्यादा खतरनाक होती, बहुत बोरिंग होती है, क्योंकि एक लाइव क्लास जब चल रही होती है तो सामने वाला बच्चा बात भी कर रहा है, हम भी बात कर रहे हैं, अदर देन एकेडमिक्स। तो वो सारा कंटेंट हम रिमूव करके हम इसको बना देते हैं एडिटेड लाइव क्लास। होती वही लाइव क्लास है, लेकिन वो जो आपके काम का नहीं है उसको हमने हटा दिया, और आप आ, जो सपोज डेढ़ घंटे की लाइव क्लास है उसको जब देखने बैठते हैं तो वो एक घंटे की होती है। इतना कुछ हो सकता है उसमें से रिमूव कर दिया हो। एक और तरीका होता है iGuruji स्टाइल रिकॉर्डेड वीडियो, जो कि स्पेसिफिक तरीके से नोट्स पर आधारित होता है।
आ, उसके अलावा और होता है हमारा शेड्यूल लाइव असेसमेंट वाली जो क्लासेस होती है, शेड्यूल लाइव असेसमेंट जिसको आप टेस्ट सीरीज बोलते हैं, लीजेंड प्रैक्टिस सीरीज जिसमें कि हम ढेर सारा क्वेश्चन बैंक आपको अवेल कराते हैं और आप अपने शेड्यूल के अकॉर्डिंग प्रैक्टिस करते हैं। और सबसे शानदार प्रोडक्ट है हमारा चिड़िया उड़ सेशंस। ये एक लाइव टेस्ट सीरीज है, इसको आप टेस्ट सीरीज बोल लीजिए, जिसमें हम वर्बली आपसे लगातार सवाल करते हैं, आप पोल पे आंसर देते जाते हैं। उसके अलावा इस पर्टिकुलर प्रोग्राम में शेड्यूलिंग पर बात की जाती है, कोर्स को कैसे कवर करना है। डेली डेली हम आपसे ये पूछते हैं कि क्या क्या किया। ये एक बहुत बड़ी चीज होती है। अगर मैं आपसे ये सवाल कर लूं आज क्या किया भैया, तो ये ऑटोमेटिकली इतना मोटिवेशन होता है कि आप लगातार काम करने लग जाओगे। बहुत छोटा सा सवाल है, मैं आपसे पूछूं आज क्या किया, कई बार ये इतनी जबरदस्त मोटिवेशन होती है कि पूरे पूरे हफ्ते आप लोग काम करते हो। हमने आपको गाली नहीं दी है या आपको ऑफर नहीं किया है, सिर्फ ये पूछा है आज क्या किया, और ये आज क्या किया बहुत कुछ करवाता है। ये सब कुछ होता है चिड़िया उड़। खैर ओवरऑल मैं SCHOLARSHIP प्रोग्राम के बारे में बता दूं कि करना क्या है। करना कुछ नहीं है, आपको एक कोर्स वाइज हम हम लोगों ने वेबिनार ऑर्गेनाइज करने जा रहे हैं, जो हमारा CSIR का कोर्स है, या आप एमएससी एंट्रेंस में या स्कूल लेक्चर बायोलॉजी में या Assstant Professor के एग्जाम में, आपको उस वेबिनार को अटेंड करना है। लगभग पंद्रह से लेकर तीस मिनट तक का हर एक वेबिनार है कोर्स वाइज। बहुत ज़्यादा हम समय नहीं लेंगे क्योंकि मैं तीन घंटे का वेबिनार नहीं करूंगा। आपका समय ज़्यादा कीमती है और हमारी ऊर्जा ज़्यादा कीमती है। आपको उस वेबिनार के बाद स्पेसिफिक कंटेंट दिया जाएगा, जिससे जितने भी लोग पार्टिसिपेट करने वाले हैं वो एक लाइन में खड़े हो जाएं कि हाँ भाई वी आर रेडी। आपको उस कंटेंट को प्रिपेयर करने के लिए स्पेसिफिक समय दिया जाएगा और उस समय के बाद आपको एक स्कॉलरशिप टेस्ट में अपीयर करना है। स्कॉलरशिप टेस्ट की जो रैंक्स होंगी, जो रिजल्ट होगा, उसके आधार पर हम आप हमसे स्कॉलरशिप की डिमांड करेंगे और स्कॉलरशिप अवेल करने के बाद आपका सिलेक्शन प्रोसीजर शुरू होगा। और सिलेक्शन तो देना ही है, तैयारी तो जबरदस्त ढंग से करनी ही है, इसको आप मत भूलना। पूरी जान लगाने के लिए हम तैयार हैं, तो आप भी हमें कुछ देने के लिए तैयार हो जाइए, वो और वो है सिलेक्शन। थोड़ा वेबिनार की डेट्स के बारे में बता दूं कि जैसा मैंने आपको बता दिया कि वेबिनार आपका पंद्रह बीस मिनट से लेकर तीस चालीस मिनट तक होने वाला है। CSIR NET LIFE SCIENCE के लिए ये वेबिनार इकतीस अगस्त को होगा। दोबारा से देख लें, इकतीस अगस्त को होगा। आ, आपका JGEEBILS अगर आप दे रहे हैं, IIT-JAM अगर दे रहे हैं, gatb दे रहे हैं या cuet_pg दे रहे हैं, तो ये वेबिनार आपका उनतीस अगस्त को होगा। उनतीस अगस्त ध्यान रखेंगे। RPSC school lecturer की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये वेबिनार भी इकतीस अगस्त को होगा। अगर आप Assstant Professor का एग्जाम दे रहे हैं तो ये वेबिनार आपका एक सितंबर को होगा।
वेबिनार में कैसे अटेंड करना है, कैसे अपीयर करना है, आपको कुछ नहीं करना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर गूगल फॉर्म दिया हुआ है, गूगल फॉर्म पे क्लिक करें, आपकी डिटेल्स भेजें और हम आपको इन्फॉर्म करेंगे ईमेल के माध्यम से या व्हाट्सएप के माध्यम से कि वेबिनार कितने बजे है और उसका लिंक आपके पास आएगा। फटाफट से तैयार हो जाइए। लेकिन अगर आपने ये वीडियो तो भाई साहब मैंने तो पाँच सितंबर के बाद देखा है, मैंने तो दस सितंबर के बाद देखा है, मेरी तो ज़िंदगी में बहुत कुछ चूक गया। प्लीज़ ऐसा ना सोचें, कुछ नहीं चूका है। आपने अगर ये वीडियो बाद में भी देख रहे हैं तो आपको कुछ नहीं करना है, हमसे रिक्वेस्ट करनी है कि नेक्स्ट वेबिनार अगर होने वाला है तो प्लीज़ हमें इन्फॉर्म कीजिए। आपसे एक बार फिर गूगल फॉर्म भरवा लेंगे, इन्फॉर्मेशन आपकी रखेंगे, जब भी वेबिनार होगा आपको हम इन्फॉर्म करेंगे फ़ोन के माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से या ईमेल के माध्यम से। हम आपको भयंकर तरीके से कॉलिंग नहीं करने वाले हैं, चिंता मत कीजिए, इसलिए आप बहुत सुकून के साथ अपना कॉन्टैक्ट नंबर हमें दे सकते हैं। Thank you very much.